बीते 24 घंटे से सिंघू बॉर्डर में क्या परिवर्तन आया है, किस तरीके से स्थितियां बदली हैं, वो आपको दिखाते हैं। एक तो जितने भी कंटेनर हैं उन कंटेनरों में अब मिट्टी भर दी गई है, बालू भर दिया गया है ताकि वो इतने भारी हो जाएं कि उन्हें हिलाना, उन्हें एक जगह से डगमगाना मुश्किल हो सके, क्योंकि कल शंभू बॉर्डर पर इनके ऊपर चोट मारते हुए नजर आए थे किसानों के ट्रैक्टर ट्रॉलियाँ। तो यहाँ पर अब जो तैयारियां हैं वो पुख्ता हो गई हैं और इसके आगे आपको लेके चलते हैं, क्योंकि सिलसिलेवार तरीके से आपको दिखाएंगे कि क्या-क्या परिवर्तन बीते 24 घंटे के अंदर शंभू बॉर्डर से सीख लेते हुए सिंघू बॉर्डर पर नजर आ रहा है। तो देखिए, जो कंटेनर्स की कतार है वो एक नहीं है बल्कि बहुत सारे कंटेनर्स की कतार है और इस कंटेनर्स की कतार, कतार के बाद जो है वो है पैरामिलिट्री फोर्सेस। यहाँ आरएएफ के जवानों को आप देख सकते हैं और आरएएफ के जवान इस लिहाज से मुस्तैद हैं कि अगर आवश्यकता हो तो एक साथ चौदह जो स्मोक ग्रेनेड है वो इस्तेमाल की जा सके। तो यहाँ पे देखिए कि पूरी की पूरी कंपनी और उनके पास इस तरह की मास्क है, जो मास्क लगभग 40 मिनट तक आंसू गैस के बीच में भी सांस लेने में कोई समस्या नहीं होगी। मल्टी बैरल जो लॉन्चर है, टीयर गैस लॉन्चर है, उससे से साथ साथ सिंगल बैरल लॉन्चर तक हम यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके अलावा जो वज्र वाहन है वो वज्र वाहन भी देखा जा सकता है कि किस तरीके से सात आगे से और सात पीछे से, यानी चौदह स्मोक ग्रेनेड एक साथ एक वज्र वाहन से लगाए जा सकते हैं। और ऐसे एक नहीं है बल्कि दूसरी तरफ भी दिखाइए कि ऐसे अनेक वज्र वाहन यहाँ पर खड़े हुए हैं, यानी एक ही साथ सैकड़ों की संख्या में जो टीयर गैस है उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो जितना हम बॉर्डर के पास जाएंगे दिल्ली पुलिस पीछे और पैरामिलिट्री फोर्सेस आगे हो जाएगी। उनहत्तर कंपनियां तीन शिफ्ट में काम कर रही है सीआरपीएफ की, छह कंपनियां काम कर रही है जिसमें से दो रिजर्व है और एक एक कंपनी एक शिफ्ट में काम कर रही है आरएएफ की। और उसके अलावा जो बैरिकेटिंग थी कल, ये सामान्य बैरिकेटिंग थी, आयरन बैरिकेटिंग, लेकिन अब इसमें ताला जड़ दिया गया है। ये ताला इस लिहाज से लगाया गया है कि अगर इसे हिलाने की कोशिश की जाए तो वो आसानी से ना हिल पाए, क्योंकि एक एक अगर होगा तो आसानी से हिल जाएगा। तो देखिए जितनी भी बैरिकेटिंग है उन पर इस तरीके का मोटा ताला लगा दिया गया है। और ये जो परिवर्तन है ये रात रात के अंदर आया है, यानी कुछ ही घंटों के अंदर ये परिवर्तन हम देख पा रहे हैं। श्रृंखलाबद्ध तरीके से जो जंजीर है उससे तालों को लगाया गया है, वो स्थिति यहाँ पे नज़र आ रही है। और जिसे हम बार्ड केबल कहते हैं, वो जो कटीले तार है वो लगातार लगाए जा रहे हैं और इसका काम भी चल रहा है। यहाँ पर देखिए किस तरीके से जो तार इसके ऊपर और लगाए जाने हैं उनका काम यहाँ पे चल रहा है कि जिस जो, जो लोग हैं यहाँ पर मौजूद हैं वो लगातार इसे खोल रहे हैं और उसके बाद जो तार है बचे हुए वो आगे लगा दिए जाएंगे। अगर आगे के बॉर्डर की बात करें तो वहाँ <clears throat> आप देखिए कि इस तरीके से जो बैरिकेटिंग की मूवमेंट्स हैं वो दिल्ली पुलिस के जवान इंटेल के हिसाब से लगातार करवाते हुए नज़र आ रहे हैं ताकि बहुत तेज़ गति से आगे जहाँ भी जरा सी भी जगह बची है उसे कवर किया जा सके। तो ये स्थिति भी नज़र आ रही है। उसके अलावा अगर बिल्कुल अंत में आपको लेके चलें तो अंत की स्थिति भी आपको दिखाएंगे कि यहाँ पर जितना भी बैरिकेटिंग है सीमेंटेड ब्लॉक्स की उसमें कंक्रीट बिछा दी गई है ताकि वो इतने मजबूत हो जाएं कि यहाँ से निकलना ट्रैक्टर ट्रॉलियों के लिए संभव नहीं हो पाए। और कंक्रीट लगभग दो फुट की ऊंचाई पर, यहाँ से देखिए कि ऐसा लग रहा है कि कंक्रीट को आपने इस लिहाज से ढाला है कि आप किसी किले की दीवारबंदी कर रहे हैं, किले की मोर्चाबंदी कर रहे हैं, और वाकई ही ये किसी किले नुमा शक्ल में ही नज़र आता है। जिस तरीके से आप कई बार एम्फीबियस ऑपरेशंस को रोकने के लिए इस्तेमाल करते हैं, उसी तरह की स्थिति किले रूप में किलेबंदी हो चुकी है। और उससे आगे आपको लेके चलते हैं, जो सबसे आगे की स्थिति है वो आपको दिखाते हैं कि यहाँ पर पूरी की पूरी कतार है पैरामिलिट्री फोर्सेस की, आरएएफ के जवान की, और आरएएफ के जवान यहाँ पे तैनात हैं किसी भी तरीके की स्थिति से निपटने के लिए। तो ये है परिवर्तन, ये है मोर्चाबंदी, ये है किलेबंदी जिसे हम सिंघू बॉर्डर करते हैं, कहते हैं। शंभू बॉर्डर से सीख लेते हुए सिंघू बॉर्डर अब अभेद किले, अभेद दुर्ग में दिल्ली की सीमाओं की हिफाजत के लिए पैरामिलिट्री फोर्सेस के साथ जवान मौजूद हैं। कैमरा सहयोगी सोमेंद्र के साथ Rahul Dabas, News Nation, Singhu border.